तो इस वीडियो हम बात करेंगे meme coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 0.0265 पर ट्रेड कर रहा है। अभी इस कॉइन ने 0.026 वाला लो बनाया और एक अच्छे खासे लेवल पर अभी इस कॉइन में एक अच्छी स्टेबिलिटी देखने को मिल रही है और वापस से एक अच्छी अपोस्टी इस कॉइन का निकल के आ रही है। जो भी इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं, प्रीवियसली एंट्री मिस की करके क्विक प्रॉफिट मिस किया है, उनके लिए बात करें कौन सा आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स रहेंगे और आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे। As a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नज़रें बना रख सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके। चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजोल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 0.0266 पर अभी ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। 15 मिनट का चार्ट ओपन है और अभी इस कॉइन ने एग्जैक्टली 26 वाला लेवल हिट किया। और शायद आपने हमारा कल वाला वीडियो देखा होगा, उससे पहले वाले वीडियोस भी देखे होंगे और हमने जो एंट्री आपको बताई थी, फर्स्ट लेवल जो एंट्री पॉइंट बताया था, वहाँ इस कॉइन ने हिट कर दिया है और आपने अपने पोर्टफोलियो में इस कॉइन को ऐड कर लिया होगा और अभी आपके पोर्टफोलियो में थोड़ा सा प्रॉफिट भी देखने को मिला होगा। अब हम 4 आवर के चार्ट में जाते हैं। यहाँ पर अगर आप सिनेरियो देखेंगे तो पहले तो इस कॉइन ने नवंबर के स्टार्टिंग के अराउंड में जब इस कॉइन की लिस्टिंग हुई थी उसके बाद से थोड़ा, अ, इस कॉइन ने मूव लिया, उसके बाद से करेक्शन देखने को मिला, 0.015 तक प्राइस आ गई थी। उस टाइम में हमने एक वीडियो शेयर किया था जिसमें बताया था कि अभी ये कॉइन क्विक मूव करके मार्केट के साथ में अच्छा खासा मूव करेगा और इजीली 0.04 से लेके 45 को ट्राई करेगा। इस कॉइन ने यहाँ हिट किया, हमने अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया। फिर वापस से हमने वीडियो शेयर किया था जब इसमें करेक्शन हो रहा था कि यहाँ से अगर आप एंट्री देख रहे हैं इस कॉइन में तो जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं करनी है, अच्छे खासे लेवल पर ये कॉइन आ जाएगा, वहाँ पर आपको एंट्री लेनी है। और वो जो अच्छे खासे लेवल है हमने आपको बताए थे 0.025 और 0.023, तो यहाँ इस कॉइन ने डंप लिया लेकिन थोड़ा सा चूक गया, यानी 0.025003 वाला लेवल हिट किया इस कॉइन ने, यानी बहुत ही बहुत पॉइंट से चूक गया। फिर इस कॉइन ने मूव किया, फिर हमने वीडियो शेयर किया कि कोई बात नहीं है, चूक गया है, वापस ये, क्योंकि इसमें जो सिनेरियो बन रहा है लोअर हाइज पैटर्न बन रहा है, ये इजीली 25 26 तक 25 तक आएगा ही। और यहाँ आपको इस कॉइन में एंट्री मिल गई। 235 सेकंड लेवल था, तो, अ, 23 वाला सेकंड लेवल था, लेकिन वहाँ तक प्राइस नहीं गई, तो 25 को हमने बाई कर लिया। फिर वापस हमने वीडियो शेयर किया था जब ये कॉइन यहाँ था तब भी आपने बाई किया और क्विक हमने टारगेट बताया था 0.031 वाला लेवल, फर्स्ट टारगेट था, सेकंड टारगेट 0.034 था, तो 31 को इस कॉइन ने अभी हिट किया, हमने प्रॉफिट जनरेट किया। 33 तक ट्राई किया था इस कॉइन ने, इस कॉइन ने 33 तक, 34 को ट्राई नहीं किया, तो 34 के लिए हमने होल्ड किया हुआ है।
और हमने पहले बताया कि थ्री फोर वाला जो लेवल है वो सेकंड लेवल रहता है, जिस पर जाने के चांसेस जो रहते हैं वो फिफ्टी फिफ्टी के रहते हैं। फर्स्ट हमारी प्रायोरिटी रहती है और इसी तरह बाइंग के लिए भी हमारा जो लेवल रहता है फर्स्ट लेवल बाइंग प्रायोरिटी रहता है। सेकंड लेवल जो है वहाँ जाने के चांसेस ऐसी कंडीशन में रहते हैं जब बीटीसी फ्लक्चुएट कर रहा है, बीटीसी डंप कर रहा है, मार्केट में थोड़ा करेक्शन है, तो उसके लिए हम सेकंड लेवल की बाइंग रखते हैं। और इसी तरह सेकंड लेवल का जो टारगेट है उसके बीच में फर्स्ट और सेकंड लेवल के टारगेट के बीच में एक रेजिस्टेंस एरिया रहता है, वहाँ से अगर रिजेक्ट नहीं होता है और मार्केट भी अच्छा खासा रहता है तो टारगेट हिट हो जाता है। सेकंड टारगेट वो हिट नहीं किया, करेक्शन कर रहा था। फिर हमने अभी वीडियो शेयर किया था, 24 को वीडियो शेयर किया था, 25 को शेयर किया था। यहाँ पर ये जो है इसने 26 को ट्राई किया था ये लेवल, और हमने जो 24 को 25 को वीडियो शेयर किया था उसमें बताया भी था कि ये कॉइन टारगेट हिट करेगा, उसके बाद वापस करेक्शन होता है तो आपको जल्दीबाजी नहीं करनी एंट्री लेने में। और एंट्री लेवल्स हमने बताए थे, एंट्री लेवल बताए थे zero point zero two six, two six के अराउंड में आप बाई कर सकते हैं, zero point zero two six two या two eight five, two five eight इस लेवल के अराउंड में। तो आपने बाई लिमिट अगर लगानी तो टू सिक्स की लगानी है, और अगर आप मार्केट को फॉलो करते हैं तो टू सिक्स टू के अराउंड में बाई कर सकते हैं। तो जिन्होंने बाई लिमिट लगाई थी या फिर जिन्होंने मार्केट को फॉलो किया, जो भी किया, टू सिक्स पर एग्जैक्टली प्राइस आ गई। अब अगर आप देखें तो आपने बाई कर लिया होगा। कल भी हमने वीडियो शेयर किया था, कल एक coin zero point zero two eight six पर था, तब भी बताया था कि टू सिक्स पर प्राइस आती तभी बाई करना, उससे पहले बाई नहीं करना, क्योंकि मार्केट अच्छा खासा फ्लक्चुएट कर रहा, डंप कर रहा है। और दूसरी चीज़ ये है कि zero point zero two eight five इस कॉइन के लिए डेली में सपोर्ट एरिया था, उसको भी इस कॉइन ने लूज कर दिया अभी, क्योंकि आज की जो डेली क्लोजिंग है यानी कि कल की जो डेली क्लोजिंग सुबह हुई है वो टू सेवन वन के अराउंड हुई है, तो टू एट फाइव के सपोर्ट एरिया को इसने लूज कर दिया, तो प्राइस जो है वो टू फोर तक जाने के भी चांसेस है, क्योंकि टू फोर इस कॉइन को डेली में सपोर्ट एरिया है। और जिस टाइप से बीटीसी करेक्शन कर रहा बार बार, देखिए थर्टी सेवन थाउजेंड से ऊपर जा रहा फिर डंप कर रहा, तो अल्ट्स जो है उसके साथ मूव नहीं कर रहे और फिर डंप कर जा रहे। अब बीटीसी यहाँ जाएगा थर्टी सेवन थाउजेंड, वहाँ से डंप करेगा, ये पॉइंट टू सिक्स से वो थोड़ा नीचे आ जाएगा, इस टाइप से मूवमेंट हो रहा है। तो सेकंड लेवल की बाइंग आपको एज इट इज़ 235 मैंने बताई हुई है आपको, प्रीवियस हर वीडियो में 235 बताई है। एज इट इज़ आपको थर्टी परसेंट की बाई लिमिट लगानी है। अभी आपने सेवेंटी परसेंट पार्ट से बाई किया है, सेकेंड लेवल की बाइंग आपकी हिट नहीं हुई है, लगा के रखनी है। हिट होता नहीं होता कोई प्रॉब्लम नहीं है। टारगेट की अगर बात करें zero point zero three one और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री थ्री वाले दो टारगेट रहेंगे आपके, जहां पर आपको सिक्सटी फोर्टी के रेशियो में सेल करना है। क्विक टारगेट जो क्विक जो प्रॉफिट जनरेट करना चाहते हैं, जैसे यहाँ से मूव करेगा आपके टारगेट हिट होंगे। अब यहाँ पर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस एरिया की बात करें तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू फोर अभी इस कॉइन के लिए डेली में सपोर्ट एरिया है, और ऊपर की तरफ टू एट फाइव वाला जो लेवल है जो कि पहले सपोर्ट था अब वो रेजिस्टेंस बन गया, तो वहाँ से थोड़ा बहुत रिजेक्शन देखने को मिलेगा, कोई बहुत ज़्यादा हार्डली रिजेक्शन एरिया नहीं है। और फोर आवर के अंदर भी अगर बात करें तो फोर आवर में भी टू एट वाला जो लेवल है वो रेजिस्टेंस एरिया है, और फोर आवर में टू एट के बाद फिर थ्री जीरो वाला, फोर आवर में अगर बात करें तो यहाँ से 0.028 और उसके बाद 0.30 वाला जो लेवल है, ये दोनों लेवल से इसको back to back resistance area. तो यहाँ से थोड़ा बहुत रिजेक्शन फोर आवर में भी देखने को मिलेगा। तो छोटे टाइम फ्रेम में अगर बात करें तो ये भी चीज़ आपको फॉलो करनी है। और जो शॉर्ट टर्म में होल्ड करना चाहते हैं वो 0.036 का, का टारगेट रखेंगे। अब यहाँ पर जिन्होंने एंट्री नहीं ली है, बाई नहीं किया है, बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। हमारे बाइंग रेंज के अंदर ये कॉइन आ गया है और यहाँ से एक आध फ्लक्चुएशन और होगी अगर बीटीसी वापस thirty six thousand eight hundred seven hundred तक फ्लक्चुएट करता है, जैसे अभी नहीं कर रहा, अभी अभी ऑलमोस्ट हमारा थ्री पी एम का राउंड हो रहा है हमारे, अगर इंडियन टाइम की बात करें तो। अब जैसे शाम को यूएस मार्केट ओपन होगा तो थोड़ी बहुत मार्केट वॉलेटाइल उस टाइम रहता है, फ्लक्चुएशन डंप करा पंप करा या पंप करा डंप करा इस टाइप से हो जाता है। तो टू सिक्स या टू फाइव फाइव तक ट्राई कर लेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। आपको एज इट इज़ बाय लगा के रखनी है टू सिक्स के अराउंड में। और अगर मार्केट को फॉलो करते हैं तो 262 तक भी बाय कर सकते हैं, मतलब 262 या 258 के अराउंड तक मार्केट को अगर आप फॉलो करते तो। और आपको बहुत ज़्यादा लोड नहीं लेना, आपको बाय लिमिट लगा देनी है, 26 को हिट कर देगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। जब आप पहले से ही है, जब आप मार्केट फॉलो करते हैं तो फिर आपको लगता है कैंडल्स के अंदर नहीं ये तो ये तो जा रहा जाएगा, और फिर एक आध कैंडल ग्रीन कैंडल बन जाती है तो आपको लगता है नहीं ये अब नहीं जाएगा, अब हमें यही बाय कर लेना चाहिए। इसमें आप इमोशनली हो जाते हैं, इसलिए बाय लिमिट लगा के रखें, देखना ही नहीं है उसको, एक दिन बाद देखें, क्योंकि स्पोर्ट में इतनी कोई प्रॉब्लम नहीं रहती। आपको बहुत ज़्यादा घबराहट हो रही हो, स्पोर्ट के अंदर इतनी कोई प्रॉब्लम रहती ही नहीं भाई। प्राइस जो है वो टू सिक्स पर है, प्राइस नीचे चली जाएगी टू थ्री या टू, टू फोर पर चली जाएगी, तो हमारी सेकंड लेवल की बाइंग है ही। मैंने खुद ने इस कॉइन को टू सिक्स टू सेवन के अराउंड में बाई किया हुआ है और सेकंड लेवल के लिए मैं खुद वेट कर रहा हूँ, तो मैं कोई बहुत ज़्यादा नहीं देख रहा हूँ। तो इसमें थोड़ा बहुत अमाउंट मैंने भी लगाया हुआ है, लेकिन बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं है। आपको ऐसे कॉइन्स के अंदर बहुत कम पार्ट लगाना है, ये आपको ध्यान रखना है। टारगेट आप जैसे टू सिक्स और टू थ्री फाइव पर बाय करेंगे, सेम टारगेट आपके थ्री वन और थ्री थ्री रहेंगे। इसके अलावा अगर आप नए हैं, ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, तो हमारी Premium Membership में इनरोल करें। अगर पुराने भी हैं आप, आपको नॉलेज नहीं है या आप फ्यूचर्स के अंदर ट्रेड करना चाहते हैं, तो हमारे दोनों प्लान्स हैं, स्पोर्ट का भी प्लान है Premium Membership का, फ्यूचर्स का भी, दोनों अलग-अलग हैं। कुछ ने, आ, कुछ हमारे जो मेंबर्स हैं उन्होंने दोनों प्लान्स लेके रखे हैं। तो आप भी अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगे, चैट एक्सेस रहेगा और भी बहुत सारे benifits हैं। तो इंस्टाग्राम की लिंक जो वो डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप मैसेज कर सकते हैं, डिटेल्स ले सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हम कोई फाइनेंस एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.